किוט माहनगाई जो है वो सवतेली माह थी आज माहगाई भोजाई हो गई चंगर्स अबसे बड़ा ये संद्सी था लालू जी तिन शार को काम किये बनिया बनियां फुर्ष्ट काम की लालू जी के सरकार में सिकायत हम नहीं कर रहे हैं फॉर्ष्ट बचला येगा चैनल पर इस को जो अपना बेटा को मैटिक तक नहीं परा सकता है एक बेटा नहीं दोनों बेटा को लोग सभा के पहले चेरण का जो चुनाव है 19 अप्रेल को हो अब बहुत ही कम दीन बचा है बिहार में लगता जो केंद्र के नेता है मंत्री है वो दोरा कर रहे है और 40 सीटों को साधने का प्रयास कर रहे है अब पटना जक्सन पर है बिहार के लोग क्या इस वर मोधी को हेट्रिक देने का प्रयास करेंगे या कोई नया चेहरा दिया जाएगा बाते करेंगा आपका क् लोग 4 लाए थे उन्होंने जो कहा था कि महगाई की मारव की बार मोधी सरकार बोले थे लेकिन चौधे में जो हमने पहले भी कहा कि जो दिनाई का दवाई 18 रुपईया में मिलता था वो अभी 180 रुपईया में मिलता है प्लेटफॉर्म आज पटना इस्टेशन पर हैं हम यहां कछात रहें यहां परते थे आई 80 में वो दो रुपईया टीकट था आज 50 रुपईया टीकट लिया जा रहा है और जितना भी भारत है उसमें जो 100 परसेंट जो है 200 परसेंट बिर्दी वी है तो क्या भाजबाई आप जो कल तक कह रहे थे कि महगाई की जो से निजात दिलाएंगे कल महगाई जो है वो सवतेली महा थी आज महगाई भोजाई हो गई क्या गरीबों को जो है आप दो किलो रासन दे करके उसको जो आप भाला फुस ला रहे हैं एक दिनाई का दवाई घर में परते घर में भी मार पड़ता है एक टेबलेट का जिसका दाम 6 रुपईया था उसका 60 रुपईया हो गया जिस कपरे को मतलब 100 रुपईया में जाता था अज उसका दाम जो है 2000 रुपईया हो गया क्या आप उसको देखे क्या धरताना चाहते हैं कि दस साल डेमिसाल यहीं बेमिसाल है आप जिसका स्वपन दिखां करो भारत जो और हैं अच्छे दिन आने वाले हैं यही है कि गरीबों कर आथा सब्रस का यहीं होट आज तक पूरे भारत में कभी जो है खाना पर होटल पर जो है टेक्स नहीं लगता था आज आप अगर भाई भी स्टार होटल में खाने जाते हैं या किसी भी होटल में जाते हैं उस पर जो है उस पर भी जो है टेक्स लिया जाता है दबाई पर आपका सिक्छा चिकित्सा सब कुछ आप जो है आपका विहार में आप देख लिए ट्रेव मंत्री में कुश्चन आउट हो गया कहां है आप अच्छे दिन आने वाले आप में भी आपका रशाचार पर बात कर रहे थे आप परतेक ठाने में जाए परतेक ब्लॉग में अगर आपको एक दरोगा से पाला पर जाएगा तो आठ दिन आप सोएंगे नहीं बीना घुस लिए आपका एक भी कमने होगा आपके घर में आपका हड़ी पसली तोर के एक कम कर देगा जो दबंग है आपका जंगल राज की बात अब भी आप जाके देखिए कि आपका हड़ी पसली आपके परिवार को हमने दे बाइस से कि मेरे पास पैसा नहीं तो केस भी नहीं लेगा तो मोधी की इतनी बुराया गिना रहा है तो किन बोटरों के दम पर चार सो का दावा कर रहे हैं इन बोटरों को हवा हवाई का बोटरों पर और वहीं हमका कमाल जीस तरह से आप देखे थे विधान सबाचुनाओ वहां से नरेंदर मोधी जी और हमिस्टा जी यहां आए और एक दम आराम से अगध्धी जमा के परतेक जिला के कलक्टर को पकर लिए कि किसी भी स्थ चुकी के अदर में भी आपका सरकार यहां भी आपका गटबंधम दोनों मिलके जो हैं 107 से एक दम गीन करके गीन के मातर पॉंच काम रखे कि इसको आप एक भी नहीं जाने देंगे इसलिए इसलिए का आपके अंदर में भी बैठे हुए हैं एडी बीडी सीडी समों पर आपका जो आधिकार है आप जो कहते हैं जैसे भालू को नौत करके मदारी घुमाता है एक वारा इसे मारता है तो जैसे कहत है आप सब को भालू बना दिये आपके हाथ में बागडो रहें ल间्टा रहें लोगों को उसी दम्पर का रहें लेकिन आपने हम मोनते हैं कि आप अच्छे नेता हैं लेकिन आप ने जो वादा किया था आप ने जो कहा था बरस्ताचार को मताएंगे तो आपको बड़ाबर दिखा देता है जमीनी हक मॉधीर दिखाई दें रहा है बिकास हुआ हुआ चुनाए जाए नहीं जैसे चुनाई रहे कुछ अच्छा रहा है तभी आ रहे इसका आपको जो है 14 से मुखा मिल आच्छा और आपने जब एक वे repacer को चुनाराइब को अच्छा है आपने भी हर को काई उपकेज दने आपने काई भीकेश राज का दर्जा दने आपने क्या थो तैब 13 Cada भास वादा किया था कि 10 आपने मोधी जी कहते हैं कि जो है कि एडी और सिभी आई में कोई जोल नहीं है इभी अगर जहां स्टेट है अगर वहां ममतादीदी की सरकार थी वहां का जो आस्थान या परसासन उसका था इसलिए नहीं ले पाए जहां आपका दोनों गटबंधन क्यों ले आये पल्टूराम को काते थे का आपका परते दरवाजा बंद है कभी नितिश कुमार जी को नहीं लाएंगे इसलिए इभी अ को कब्जा करने के लिए जिसको आपने लात मार दिया था जिसको अभी सिलीप कर रहा है उसको फिर से ल दो गए उस दरवाजे को खोल के कि यह चाल चलने के लिए दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद के जिरिवाल का अभी तक गुणा साबित नहीं हुआ सक्के अधार पर उनको जेल में रखा गया है 2018 में मोदीवी कानून में संसोधन किये कि सक्के अधार पर जेल में डाल दिया जाए क्या उनके साथ सही हो रहा है नहीं कहे जो कि जो भाजपा में आ जाए कल तक बंसबाद की परिभारबाद की पाटी थी आज उनके N-D-E गठवंदन में आप देख लिजिए उनमें परिबार जितने परिबारबाद है खोने आप नुंसे और आपमें ताकत है आप जनता को दिखा रहे है। जनता देख रही है आप इस बात को जिस बात को वो भोजी इसके पर घरे उथरिये मोदी जी, आपको पसंद करता है, लाई करता क्या बिहार के जनता को और इंडिया की जनता को गधा समझ रहे हैं, परिबारबाद नहीं दिखा जो आपके साथ आ जाए भरस्टाचारी भी है उसको आप गले लगाने का कम करेंगे वह भरस्टाचार नहीं है वह भरस्ट नहीं है जो आपके विरोध में अगर मैं यहां इस्टेशन पर बात कर रहा हूं तो अभी भाजपा वाले गाली देखे आपके सामने में गया ना कि मोदी आपको कितना गंदा सब्द बोला कितना गंदा सब्द बोला मुझे भी बोलने आता और उसको हम पहचान के रखते हैं हम काई भी देश के नहीं है वह जो इतना गंदा सब्द बोला लेकिन चुना भी माहल हम दस्गरदा सबको आजा दिय टया लेकिन आप आपके यहां डिवेट करते घाली दे के चले घए यही भाजपाई कहते जंगल्राज यही बाजपाई आपके समनें माभी घाली दिया यह आप सर्मत्रों जनता के बीच में उनहों ने कहा नहां कि तो बड़ा नेता है तो बड़ा इडी हम पुटपा फुटपा लोग है था भाजपाबा लेगा सीट के ले जाओ ठीक है इसलिए कि बिहार में जो है जब आते हैं तो गले फार फार के कहते थे सवासा करोर का पैकेज यह देंगे वो देंगे इसलिए एक बिहार में नहीं दिये बेरोजगारी बरहा है आपने जो है सब कुछ को बेज दिया इस्टेशन को बेज दिया सारा तंत्र को बेज दिया हवाही जाज को हम सब कुछ को बेज दिया बिहार का यूबा रोजगार के लिए पलाइन कर रहा है बिहार से बाहर जा रहे हैं हम रोजगार ने इसी लिए उनको डर लग रहा है कि हमने बिहार के बारे में कुछ नहीं चोचा बस कभी पल्टूरा हम को लाके इधर कभी उधर तो इधर उधर चलता जा रहा भी हार का कहीं कोई लेकिन आप क्या समझ रहे हैं हम जो बोले ठीक है आप बहुत बड़े हैं प्रधान मंत्री हैं लेकिन आप इस साथ में यह बोलते हैं क्या समझदार जन्ता नहीं सब समझते तो गंगा मया की कसम खायते कि सारे नदियों को साफ करवा देंगे गंगा नदी पटना की गंगा स्थिति खरे नहीं रहा पाईएगा जहां आप जो है छट पुजा में बस जो अपना अपना यह करते हैं थोरा सा सरकारी सुग्दा उसके बाद आप प्रत्यक्ष बता दिजिए परमान दे दिजिए कि कहां गंगा का सफाई हुआ है गंगा के सफाई के नाम पर हो सकता है हुआ हो यह हो सकता है कागजी हो सकता है लेकिन परत्यक्ष से चले अभी भी जा सकते हैं हम 15 मिनिट में गंगा किनारे चले जाएंगे पईदल ही आप देख लेंगे यहां से लेके परत्यक्ष को परमान की क्या बस सकता है सिर्फ कागज पर या मंच पर बोल देने से विका प्राइवेट संस्थान है यहां भी अगर देहाद से बच्चे पढ़ने आते हैं इंजिनेरिंग का तयारी करता है मेडिकल का तयारी करता है एक दो पैसे में नहीं एक लाउज मिलता है तो सिंगल रूम मिलता है एक बच्चा परने के लिए यहां आता है तो पंद्रे आजार रुपई या महिना खर्च करता है क्या एक पिता गरीब मजदूर किसान वह जो तमन्ना से भेजता है कि हम अपने बेटे को परा लिखा के सरकारी नौकरी में देंगे आपका रहें बस सरका नौकरी दो उनको रोजगार दो चाहिज दो आप अच्छे किसी में नहीं लगा हुआ हूआ कि आप ने जो कहा दस साल से आप छला आप यहार की जनता को ठकने का काम कर रहे हैं इसलिए विहार की जनता आपकी बार जवाब देंगे और लिए कि सारे को वारा इंडिया भागा सरकार इधर फोर्म भीवाली यह परकंड में जाकि यह पैसा मिलेगा भी नहीं आपको क्यांदर सरकार पैसा देगी आप जो है भरस्टाचार आपको तुका रहे हैं परखंड से लेके आपका दिल्ली तक है जहाँ भी आपका प्रष्टाचारी आप आपक एक वार मोदी जी नेतर खोल के देखें कहां का भरस्टाचारी बरा है एक सब परसंट नहीं एक हजार पर सेंट बरा है जहां एक सव रुपईया बरस्टाचार में खुद्धीता इस विहार में बीजेपी में लोग जो है कि करप्ट नहीं है उनके लोगों पर सीबी और एडी का छापा क्यों नहीं पर पाता है उनको कोई निकाने वाला है लेकिन गरीब का जो है वो अगर थोड़ा सा सर से घुंगट की सक जाए तो वो गरबर है यही आल है तो रास्ता बना रहा है आगे कि जो सरकार आगी फिर वो क्या करेगी वो भी तो यही करेगी अगर मोदी जी ये काम कर रहे होंगे तो मोधी जी काम कर रहे होंगे बहुत अच्छे थे हम लोग भी स्वपन में देखे थे हमने उसको बोट किया किस उम्यद से लाये थे दो एचब लाये थे कि अच्छे दिनाने वाले हैं वो कह रहे थे कि इतने से पैसा जो है स्विस बैंक से लाया जाएगा हमको भी उमीद थी अभी भाजपाबाले का स्विस बैंक में और उससे दस गुना जा रहा है पकर-पकर के छोटी मचली को ला रहा है बेज़ा जिस जो उससे भागेगा उसको ला रहा है आप देख लें महरास्ट में जिस पर आप वह इडी का सी कंजा कसने जा रहे थे सरत पबार के भतिजे को अजीत पबार को जब इनमें डर से आया तो उनका अब लिपा पोती हो गए फिर जो उनके बिरोध में था उसको जेल भेज़ दो दिल्ली में वही है बिहार में वही है बस इनके पास एक ही ताकत है कि बस सब को धमकाओ इडी के बारे में डर दिखा बस यह जो है फट मेरे में आगा इनका रिंच बहुत सुंदर है की दुर्दसा कैसे सुधरेगी उसको सुधारने के लिए क्या करना पड़ेगा एवाई जब बीस बरस नितीस जी को मुका दिये पलटू राम को पलट के इधर पलट बीस बरस सिसी में चला गया आप देख लें अब बीहार का मौका जो है जंता एक चीज़ जान लिजे एक हमारे ने लीडर से कहा था कि रोटी क्यों जली घौरा क्यों आ रहा पॉन क्यों सरा इसलिए फैरा नहीं गया अगर रोटी को आप नहीं फिरिएगा तो ऑन को नहीं बिकास केसे होगा बिल्कुल बिल्कुल इनकी बाते से शरकार बदलते रहना चाहिए हम लोग पिछले बार 49 सीट दें गुजरात में 26 गया तो दस साल में पता कर लिजी सर्वे में कितना कमपणियों वहां गई है और हम लोग बिहारी लोग जाते हैं अरे बिहारी आया काम कर करने के लिए इस तरह से बेहाई भी अब होता है गुजरात में अब बते 49 सीट जगह पे एक भी फैक्टरी बगेरा नहीं आया मर्चबी सीट जहां से वहां से पूरा गया है तो आप अपने बच्चे को इसलिए पढ़ाते हैं कि ट्रेन में भर करके गुजरात में जाकर करें हम सुने थे यूट्यूम में आपका देखें थे पहले से कहते है ते तेजस्वीजी कहां से पैसा लाएंगे पैसा कहां से लाएगा कैन आप बुर्वक बना रहे ते अभी भी बरस्टाचार से तरह से जंता जिसका एक ब्लॉक वेवी जमीनी सर्वय के नाम पर आप जाके देखिए पूरे जमीन को सर्वय कर आमीन घर घर जाके लूट रहा है आपको अगर हम भी उसका भुक्त भोगी हैं हमको 40 भी गाजमीन है फसे हुए हैं इसमें यतना पैसा तो पर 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 और यह चाउथा बार है यह इस बरस्टाचार को कब खतम होगा प्लॉक में सीओ एक के बाला प्मोटे सन पर 10,000 रुपय आ लेता था था अभी 20,000 में भी नहीं सुनदा है इस बरस्टाचारी को कौन खतम करेगा बिहार को बदलने के लिए क्या कर पहले इंका जबाब हम देते हैं बात का याधा बोले याधा छोर दिये निती जी के 17 बरस इनको याद आ गया कि कुछ काम नहीं किये और निती जी के पहले 17 बरस के था बिहार सरकार में लालू यादे और को हम स्जरीप Heard यादी की घाले इसे बिवार की यादार्स से म में सबसे बड़ा विकास जो है ने सिरी लालू परसाद यादव जी देखा हैं रेलवे में रेलवे में क्या किये हैं हम लोग तरफ रेलवे लाइन चल गया लालू जी के राज में जहां नहीं जाना था जहां कभी भविस में सोचे ने थे तो उसमें पूछता कि रेलवे सबसे बड़ा अर्थसास्त्री था समझें भारती एकनोमिकल के उधारी करन के पीता जहें ने मनमोहन सिंग माना जाता था वहां पूछ रहे हैं कि जो बता दीजै क्या लालू जी तींचार को काम किये बनिया बनिया फ़श्ट काम की लालू जी के सरकार में सिकायथ हम नहीं करें फ़श्ट बचला ये गा चैनल पर इसको लाइन का बेवस्ता नहीं था जो सब तार काट करके इनार पुछते हैं इ दिया गया था लात भर के पानी घिचने वाला और विजली के तार के सब अपना अरगानी और रास्ता में उसब फेकल मिलता था नमरे हाँ नमर दू रोड का स्थिति था कि अगर महिला गर्भावती और भजपूरी में बोल रहे हैं वह आधा लगभग मर जाना पड़ता था रोड में चुकी बैल गारी था रोड नहीं है तो ट्रेक्टर अबल गारी खुद हमरें घर में मरा है यह किसी से पुछ लिजेगा जिसका उमर अगर 35 पलस हो रोड की स्थितिका था पर हाई की बदला में चरवावी देले खोले गया था उससे चरवावी देले के काम कौन पांच्वा काम किसको जमीन है तो पसेना बहा केना जमीन उसका हजी और ज्जण्डा पर के खरियान हो मर के मर के कट मर गया पूर नर्संहार आप उलिट के दिखे गया है गूगल पर 75 प placement घर एक रात में साफ। हम इस आप कम किनवा रहीं हां कि निती बाए में पर्ला कर द Карण करती ज्याधियी फाला रहा नमर पूलिस कर्मी शोल सब्सक्राइब मतम समय पुरा थाना नहीं बनल सब अगर काम पर वोट अगर बि अगर विहार में, अगर बिहार में तो नितित कुमारें कोई गूर्मेंट अभी अब सब्रकूत नहीं हुँआ है इसका पुछ साफ सब्रक्ने वाक क्योंति कुमारें सब्रक्रा वच्च समय वाण हमको एक चीज नजर आता है लाली बेला कर खाना कई किसका दिया ओप खोले हो लालु यादो के राज में खुला यहां रहे बैला में हमेरे वर्य वह दरियापूर बेला लियाया चाका कर खाना और एंटिपीशी के खुलवाया बार में तुम जानना चाथ यह बद्जिली वा पूरा में जो रेल इंजन का कर खाना है कि इंजन का वू कौन खोल वाया इंटरनेशनल एवर पोर्ट नलांदा में इकोन बनवाया है इस्टेडियम इकोन बनवाया है इस सब पुछिए हम अमरा कहना में अलेज देखे इनका कहना इनका इनके कहने में भी पुछिए इसलिए चाहिए ना कि लाल जंडा गरबाद यता था जमीन पर और वह लाल जंडा आपके जमीन पर नहीं गरबाते थे वो आपकी जमीन थी ही नहीं गरीब गुर्वा को जो है जिसको भूमी ही जिसका जमीन चीना था सामन्ती ताकत के संकसर करवाई सरकार का है लद अखल करेगा सामन्ती ताकत जिससे चीनते थे वो चीना था वो जगा उसको सुनिए लालू जी ने एक ही काम किया था अपने अधिकार को पहचानों जगा नीचले अस्तर की जनता जागी वो खोजने लगा रसीद खोजने लगा अधिकार चौती साल पहले बोले थे अभी गाय चरा रहा है जोपरी में रहने वाला जो पड़ीया रहा है हमारे यहां है हर्जन टोली अभी तक एक ब्यक्ति उसमें से मैटिक पास नहीं किया है इस पर कुछ नहीं अरे जो अपना बेटा को मैटिक तक नहीं पराज सकता है एक बेटा नहीं दोनों बेटा को कर सकता है वियार का भला सूचने वाली बात है ना एक रोड बनवाए तुनिये ना एक स्कूल बनवाए के साल हुआ 15 साल मुख मंतरी 10 साल रेल मंतरी 25 साल सासन किया एक भी रोड नहीं एक भी स्कूल नहीं एक बिजली तो किसी गाव में था ही नहीं पहले से था कहुने से सासन में इनके सासन में सारा टांसफर्मर गीरा बिजली स्वाह स्कूल सब गिर गया आज देखिए आज मैं दूमंजी लाइज तूल विया गाने इन बादे शुल हार गाने हार गाने हार गाने मार्ग करना जाफ दाऊ में हम और गाने बात की आहे टालाई गुर्ण के अपनु थी था आपको बता रहे हुआ यह लोगा आपको लडाई अट्क अम्तरा आपनों क्या सोचे आपना कुछाए नहीं प्लॉक्स में दुज़ेगा बहुत बहुत अन्मेदा